गुड मॉर्निंग चिल्ड्रन आज मैं वृद्ध कपोत लेसन शुरू कर रही हूँ, जिसका अर्थ है बूढ़ा कबूतर। इस पाठ में एक बूढ़े कबूतर और उसके समूह और एक शिकारी की कहानी का वर्णन किया गया है। किस प्रकार से बूढ़े कबूतर ने अपने सूझबूझ से अपने दल के हर पूरे कबूतरों की जान बचाई। तो चलिए हिंदी मीनिंग शुरू करते हैं। किसी वन में कबूतरों का एक दल रहता था। एक बूढ़ा कबूतर उस दल का नेता और रक्षक था। रोजाना कबूतरों का दल जंगल में दाने खोजते और पेट भरते थे। एक बार एक शिकारी वहाँ आया। आकाश में अनेक कबूतरों को देखकर वह बहुत प्रसन्न हुआ। वह सोचने लगा कि यह तो मेरा सौभाग्य है, लेकिन अभी शाम का समय है, क्या करूँ? ठीक है, कल यहाँ आकर चावल के दाने बिखेरूँगा। चावल के दाने देखकर सभी कबूतर जमीन पर उतरेंगे। उसी समय मैं सभी कबूतरों को जाल में बांध लूँगा। सुबह जैसे ही कबूतरों का दल आकाश में उड़ने लगा, उन लोगों ने चावल के दाने जमीन पर देखे। अब तो हमारे भोजन की कोई चिंता नहीं। यह सोचकर वे दल के नेता के पास जाकर सभी बातें बताई। बूढ़ा कबूतर बहुत ही बुद्धिमान था। उसके मन में यह शंका हुई, इस निर्जन वन में इतने चावल के दाने कैसे हो सकते हैं? अवश्य ही कोई यहाँ भय का कारण है। वह उन सभी कबूतरों से बोला, कोई भी वहाँ नहीं जाएगा, सभी आदेश का पालन करेंगे। लेकिन लालच के कारण कबूतरों ने गुरु के आदेश का पालन नहीं किया। परिणाम स्वरूप वे शिकारी के जाल में फंस गए और पश्चाताप करने लगे। इसी बीच वह बूढ़ा कबूतर आ पहुँचा और उनसे बोला, दुखी मत हो, धैर्य रखो। तुम सभी एक होकर जाल के साथ आकाश में उड़ जाओ। जंगल के पास मेरा मित्र मोनू चूहा रहता है, हम सब वहाँ जाएंगे। अभी सिर्फ यही उपाय है।
मोनू चूहे ने तुरंत ही अपने तेज दांतों से कबूतरों का जाल काट दिया। जाल से मुक्त होकर कबूतर बोले, धन्यवाद मित्र, आपकी कृपा से आज हमारा जीवन सुरक्षित है। गुरुवर, हम सभी पर आपकी कृपा है, अपराध क्षमा करें, हम सभी लज्जित हैं। आज से हम सब गुरु की आज्ञा का नित्य पालन करेंगे। Story is completed. Now you will read it this lesson properly and write down the Hindi meaning in your Sanskrit notebook. Then next video I will give you the exercise of the lesson. Thank you.